हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है Doubtnut पे और आपकी कंप्यूटर एप्लीकेशन की क्लास में, जिसका सब्जेक्ट कोड 165 है और मेरा नाम आकर्ष गुप्ता और मैं आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन टीचर। तो बच्चों, जैसे कि मैंने आपको html tables के बारे में लेक्चर डिलीवर किए थे, वैसे ही आज हम html tables के बारे में भी पढ़ेंगे। बट आज हम पढ़ने वाले हैं कुछ html tables के अंदर जो टैग है हमारा, एक टीडी टैग, उसके एट्रीब्यूट्स और row span and col span property क्या होती है और क्या एट्रीब्यूट होते हैं। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ये बात बता देता हूं कि भाई <clears throat> बच्चों, मैं आपको टर्म टू की प्रिपरेशन करा रहा हूं। टर्म टू के अंदर जो हमारा html जो चैप्टर html जो टॉपिक है, जिसके अंदर हमें html tables के बारे में पढ़ना था और html के टैग्स के बारे में, ठीक है, टेबल टैग्स के बारे में और आपको column tags, row tags, TH tag, ये सारे टैग्स के पढ़ने थे। तो आज मैं जो लेक्चर है, आज लेक्चर में आपको बताऊंगा कि टेबल टैग का जो टीडी टैग है, टेबल टैग का जो टीडी टैग है उसके एट्रीब्यूट्स और row span and col span attribute क्या होते हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। तो भाई अगर मैं बात करूं तो भैया आपसे मैंने बताया था कि टीडी टैग क्या होता है, ठीक है, टीडी टैग क्या होता है। मैंने आपको बताया था कि जब हम टेबल की बात करते हैं तो टेबल में क्या होता है बच्चे, टेबल के अंदर हमने बात करी थी भाई कि टेबल टैग होता है, ठीक है, जो कि टेबल डिफाइन करता है। टीआर टैग होता है जो कि टेबल रो डिफाइन करता है, ठीक है। टीडी टैग, जो अब टीडी टैग मतलब टेबल के अंदर जो शेल बनती है, जो टेबल के अंदर रोज एंड कॉलम से बनने के बाद जो शेल बनती है, इसके बीच में जो डेटा आप लिखते हो, जो डेटा आप कंटेंट फिल करते हो, वो कंटेंट कहाँ लिखा जाता है, इस टीडी टैग के अंदर, मतलब टेबल डेटा टैग बोलते हैं इसको। हम क्या बोलते हैं, टेबल डेटा, ठीक है। तो भाई इसके बारे में आज हमें पढ़ना है। ये आप जानते हैं टीडी टैग बहुत सिंपल है कि टीडी टैग क्या है कि स्टैंडर्ड टैग है जो कि टेबल डेटा डेटा जो टेबल शेल है उसके अंदर डेटा फिल करने के लिए काम आता है, ठीक है भाई। और इसका मैं इसका यूज करके हम भाई कोई भी टेबल के अंदर किसी भी तरह का डेटा फिल कर सकते हैं। चलिए ये सब आप जानते हैं, बट हमें इस टैग के बारे में कुछ एट्रीब्यूट्स हैं उनको डिस्कस करना है। तो इस लेक्चर में हम मेन एट्रीब्यूट्स हमारे जो फोकस करने वाले हैं, row span and col span. देखिए बीजी कलर और अलाइन भी इसके एट्रीब्यूट है, बट वो सिंपल एट्रीब्यूट है, बट यहाँ पे फोकस हमारा रहेगा रो स्पैन और किस पे, कॉल स्पैन पे, ठीक है। चलो तो students, TD tag defines a standard data cell in HTML table and text in TD elements are regular and left aligned by default. एक बात को ध्यान रखना है कि यहाँ पे ये कह रहा है कि भैया ये टीडी टैग क्या डिफाइन करता है, स्टैंडर्ड डेटा सेल, मतलब जो डेटा सेल आपको दिख रही है इसमें, ठीक है, जो ये डेटा सेल है इसी को डिफाइन करता है, इसी के अंदर हम कंटेंट लिखते हैं। तो टीडी टैग का काम इतना ही है।
और एक बात यहाँ पे बोल रहा है कि जो टीडी टैग के elements, TD tag elements are regular and left align by default. मतलब आप भी जो भी डेटा टीडी टैग के अंदर लिखते हैं वो क्या होता है, रेगुलर होता है, उसका फॉन्ट स्टाइल कैसा होता है, रेगुलर होता है और वो अलाइंड होता है। कैसा होता है, लेफ्ट अलाइंड होता है बाय डिफॉल्ट। मतलब आप टे, टेबल शेल के अंदर जो भी डेटा रख रहे हो वो लेफ्ट अलाइन होगा बाय डिफॉल्ट। बट हम अपने अकॉर्डिंग भी अलाइनमेंट क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं यहाँ पे। जैसे कि आपको सेंटर करनी है या राइट करनी है तो उसके लिए भी हम अलाइनमेंट एट्रीब्यूट का यूज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या क्या एट्रीब्यूट्स हैं इस टैग के। देखिए एट्रीब्यूट्स की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले एट्रीब्यूट्स क्या है हमारा, अलाइन, जो क्या करता है भाई आपके टेबल के अंदर जो डेटा के अंदर जो शेल के अंदर डेटा है उसको क्या करेगा, उसकी पोजीशन सेट करने के लिए। किसकी, उसकी पोजीशन सेट करने के लिए कि भाई क्या पोजीशन रखना चाहते हो आप डेटा ऑफ सेल का, ठीक है। तो भाई कैसे आपको करना है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ जो जिस टैग का, जिस टेबल डेटा के अंदर जो भी डेटा सेल है, जो भी डेटा सेल है उसका डेटा आपको left align, centre align and right align करना है। तो भाई उस टीडी टैग के अंदर आपको सिर्फ क्या करना है, ऐसे लिखना है अलाइन, और तीन वैल्यू हो सकती हैं, या तो लेफ्ट, लेफ्ट तो बाय डिफॉल्ट होता है, या तो सेंटर या आप राइट। आपको सिर्फ इतना काम करना है और टीडी टैग को कर देना है ऐसे। तो भाई जो भी आप डेटा सेल के अंदर लिखोगे वो आपका जो भी अलाइनमेंट आपने पास कर रखी होगी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेट हो जाएगा। तो इस तरह से आपको लिखना है। फिर एक बात होती है यहाँ पे एक और एट्रीब्यूट है हमारा क्या, बीजी कलर। जैसे कि हमने टेबल्स के अंदर पढ़ा था कि बैकग्राउंड कलर क्या होता है, कि भैया अगर आपको टेबल के अपने बैकग्राउंड कलर सेट करना है तो आप बीजी कलर प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हैं, कि वो भी कहाँ पे, टेबल के अंदर। ऐसे ही हम एक BG colour property same table cell के अंदर भी यूज कर सकते हैं। हम ईच सेल को एक अलग अलग कलर स्पेसिफाई कर सकते हैं। We can specify a colour to each cell in table. But आपको करना क्या होगा, वो बीजी कलर प्रॉपर्टी आपको किसमें लिखनी पड़ेगी, टीडी टैग के अंदर। जिस भी सेल को आप कलर करना चाहते हो उसके टीडी टैग के अंदर आपको वो बीजी कलर प्रॉपर्टी का यूज करना पड़ेगा। लेट सपोज ऐसे ही लिखेंगे, सिंटेक्स क्या होगा उसका भी यही सिंटेक्स होगा कि भाई अब टीडी टैग के अंदर बीजी कलर और जो भी कलर स्पेसिफाई करेंगे, रेड करेंगे, ग्रीन करेंगे, जैसा भी कलर करेंगे वो कलर आप स्पेसिफाई कर देंगे। तो आप टीडी टैग के अंदर बीजी कलर प्रॉपर्टी करेंगे, जिस भी सेल पे लगाएंगे बीजी कलर प्रॉपर्टी वो सेल आपकी क्या हो जाएगी, कलरफुल हो जाएगी बच्चे, ठीक है। अब एक और प्रॉपर्टी है हमारे पास, जो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी की बात करें अगर हम, row span and col span. देखिए रो स्पैन और कॉल स्पैन का मतलब क्या है, यहाँ पे, यहाँ स्पैन का मतलब है मर्जिंग से लेना देना है, यहाँ पे स्पैन का मतलब क्या है, मर्ज करना, ठीक है।
ये मैं बात बता देता हूं। अगर मान लीजिए आपको क्या करना है कि आपके पास कोई शेल है मान लीजिए टेबल के अंदर, और आप चाहते हो कि उसके अंदर जो स्पेस हो, स्पेस हो वो क्या हो, दो रो का मर्ज करके वो स्पेस हो, दो रो की मर्ज करके वो स्पेस हो। तो वहां पे हम क्या करेंगे भाई, टीडी टैग, मान लीजिए मैं शेल की बात कर रहा हूं, यहाँ पे जो भी प्रॉपर्टी है वो टीडी टैग की बात कर रहा हूं। आप क्या चाहते हो कि मेरे पास एक शेल है, लेट सपोज मैंने ऐसे कुछ बनाया आपके पास, ठीक है, ये शेल है, ठीक है, ये है, बट आप क्या चाहते हो, आप क्या चाहते हो कि ये वाली जो मेरा पूरा शेल है, ये वाला शेल, ये आपस में मर्ज हो जाए और जो इसमें स्पेस आए, जो हमारी स्पेस आए वो दो रो की आए। ये वाली शेल की बात कर रहा हूं, ये पूरे जिसको मैंने ऐसे रेड में कर दिया है, रेड में सर्कल कर दिया, ये वाला शेल, ये दो शेल आपस में क्या कर जाए, मर्ज कर जाए, ये दो शेल आपस में मर्ज कर जाए, ठीक है। तो हमें दो शेल को यूज तो नहीं करना है, हमें सिर्फ क्या करना है कि भाई एक भी जो शेल है उसके अंदर दो रोज का मर्जिंग की वैल्यू आ जाए, स्पेस आ जाए। तो हम यहां पे रो स्पैन प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। The row span attribute in HTML specify the number of rows a cell should span. एक शेल के अंदर, एक शेल के अंदर कितने नंबर ऑफ रोज, कितने नंबर ऑफ रोज मर्ज करेंगी वो आप इस प्रॉपर्टी के थ्रू डिफाइन कर सकते हैं। अगर मैंने बोला, मान लीजिए आपने एक शेल लिखा, आपने ऐसे लिखा TD row span, row span three, ठीक है, it means क्या होगा, it means ये होगा कि <clears throat> आपने कहा थ्री, it means जिस भी शेल पे आपने ये प्रॉपर्टी यूज करी है उसके अंदर जो स्पेस आएगी, उसके अंदर जो स्पेस आएगी वो तीन रो को मर्ज करने के बराबर स्पेस आएगी, तीन रो के मर्ज करने के बराबर स्पेस आएगी। ये मैं कहने का मतलब है यहां पे कि मान लीजिए आपने लिख दिया होता कि भाई यहां पे ये शेल है और इसमें रो स्पैन थ्री, तो इसमें जो स्पेस होती वो तीन रो की होती, थ्री रो की मर्जिंग स्पेस होती कि तीन रो को मर्ज करने के बाद जितनी स्पेस आ रही होगी वो स्पेस उस पर्टिकुलर शेल के अंदर आ जाएगी, उस पर्टिकुलर शेल के अंदर आ जाएगी। The number of rows, the number of rows a cell should span, मतलब कितने नंबर ऑफ रोज एक सेल के अंदर स्पैन हो जाएंगी, मतलब मर्ज हो जाएंगी, ये रोज स्पैन प्रॉपर्टी है, ठीक है। ऐसे ही क्या है cols span, cols span property attribute क्या है कि कितने नंबर ऑफ कॉलम शेल में, ये तो रोज होंगी तो ये मर्ज करके ऐसे। अब मान लीजिए मैंने कहा कि ऐसे टेबल कुछ बनाया मैंने, ठीक है, कुछ ऐसे टेबल बनाया और मैंने कहा कि भाई मैंने ये कहा कि आपको ये कॉलम है, मान लीजिए ये कॉलम है हमारा ये, ठीक है। तो col span property in span number of columns in a cell, एक सेल के अंदर कितने नंबर ऑफ कॉलम, कॉलम कैसे होते हैं, कॉलम तो ऐसे वर्टिकल होते हैं और रोज हॉरिजॉन्टल होती हैं। तो यहाँ पे रोज की स्पेस आ रही थी, यहाँ पे कॉलम की। भाई दो कॉलम को आप आपस में मर्ज कर दोगे, अगर मान लीजिए दो कॉलम आप आपस में मर्ज कर दोगे, इनके बाद जो स्पेस आएगी वो स्पेस इसके अंदर होनी चाहिए, वो स्पेस इसके अंदर होनी चाहिए, जितनी भी वैल्यू दोगे। जैसे कि मैंने लिख दिया T D cols span, cols span 2, तो भाई जिस टीडी टैग पे आप कॉल्स स्पैन 2 यूज कर रहे हो, जिस टीडी टैग पे आप ये प्रॉपर्टी यूज कर रहे हो cols span 2, it means कि भैया वो टीडी टैग के अंदर दो कॉलम की मर्जिंग की स्पेस, दो कॉलम मर्ज करने के बाद जितनी स्पेस होगी वो उस शेल के अंदर होगी, वो इस शेल के अंदर होगी। ये कहने का मतलब है यहाँ पे, ठीक है। बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, बट कंफ्यूज नहीं होना है। अभी मैं आपको और आगे भी चल के और भी क्लियर होगा आपको। बस इतनी बात याद रखनी है कि रो स्पैन का मतलब जितनी नंबर ऑफ रोज मर्ज होके आएंगी उतनी उतनी स्पेस उस शेल के अंदर होगी जिस पर्टिकुलर सेल पे आप ये प्रॉपर्टी यूज कर रहे हैं। और कॉल्स स्पैन क्या है कि भैया कॉल्स स्पैन में कॉलम्स की मर्ज करने के बाद जो स्पेस आएगी वो स्पेस पर्टिकुलर सेल पे जाएगी जो सेल पे आपने प्रॉपर्टी यूज की होगी, जो सेल पे प्रॉपर्टी आपने यूज की होगी, ठीक है। यहां तक बात क्लियर होगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये चार प्रॉपर्टी हम पढ़ लेते हैं दिमाग से। अब इसका देखते हैं जरा इंप्लीमेंट देख लेते हैं, जरा एग्जांपल देख लेते हैं। देखो एग्जांपल में आपके सामने ये रो आ रही है, या आपके सामने क्या आ रही है, एक टेबल आ रही है जिसमें रोज एंड कॉलम्स हैं। देखिए यहां पे हमने क्या क्या प्रॉपर्टी यूज करी हुई है, मैंने प्रॉपर्टी यूज करी है आपके सामने। यहाँ पे ये एक शेल है, ये क्या नाइन जिसके अंदर लिखा है ये शेल है, इसके अंदर मैंने क्या लिखा हुआ है, T D B G colour red, B G colour red, ठीक है। और क्या लिखा हुआ है, अलाइनमेंट क्या है, जो डेटा है उसका अलाइनमेंट क्या है, सेंटर है, तो मैंने ये भी लिख दिया है अलाइन सेंटर। बाकी सब कुछ टेबल जैसे काम करेगा, बाकी जब सब कुछ टेबल जैसे काम करेगा। रही बात इसकी बी वाले की, तो बी वाला भी यही सेम है कि मैंने क्या लिख दिया टीडी, और टीडी के अंदर inside TD I have used two properties that BG colour and align. तो आप लिखोगे बीजी कलर और ब्लू लिख दिया आपने, और अलाइन क्या लिख दिया, राइट में दिख रहा होगा आपने, तो आप राइट लिख देंगे अलाइन।
क्या लिख देंगे, राइट। तो देखिए आप इस प्रॉपर्टीज का मतलब आप सेम अलाइन बीजी कलर वाली प्रॉपर्टीज जो टेबल के अंदर यूज कर रहे थे उसका आप हर एक पर्टिकुलर टीडी टैग के अंदर भी यूज कर सकते हैं। अपनी, अपनी टेबल को ब्यूटीफुल बनाने के लिए, अपने शेल बन, को ब्यूटीफुल बनाने के लिए आप ये प्रॉपर्टी यूज कर सकते हो, बीजी कलर और अलाइनमेंट इन that same जैसे कि आप किसमें कर रहे थे, आप टेबल्स के अंदर कर रहे थे। तो वो जो पू-, क्या कर रहा था, पूरी टेबल्स पे अप्लाई हो रहा था, बट यहाँ पे आप पर्टिकुलर डेटा मतलब पर्टिकुलर शेल पे अप्लाई कर रहे हो ये प्रॉपर्टीज, पर्टिकुलर एक शेल पे अप्लाई कर रहे हो ये प्रॉपर्टीज बेटा। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? ये क्लियर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब एग्जाम के लिए बढ़ा रहा हूं मैं आपको, टर्म टू के एग्जाम के लिए, टर्म टू के एग्जाम में ये है हमारा, तो आप यहां से सीख जाओगे धीरे धीरे, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि एग्जाम के अंदर सब्जेक्टिव भी हो सकता है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम हो सकता है, तो आपसे ये सारी चीजें ऐसे पूछ सकता है। मान लीजिए आपको दे दिया ऐसे ये डायग्राम, ये डायग्राम आपको दे दिया और पूछ रहा है इसका कोड लिखो, तो कोड तो सब कुछ चलेगा, सेम चलेगा जैसे कि टेबल लिख रहे हो आप, बट यहाँ पे प्रॉपर्टीज ऐड हो रही हैं, यहाँ पे शेल के अंदर पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज ऐड हो रही है, वो प्रॉपर्टीज आपको पता होनी चाहिए कि किस प्रॉपर्टी से क्या होगा और वो प्रॉपर्टी कैसे लिखी जाएगी बेटा। ठीक है, चलो ये हो गया बीजी कलर और अलाइनमेंट किसके अंदर, टीडी टैग के अंदर। अब हम बात करते हैं मेन प्रॉपर्टी हमारी जो क्या है वो HTML row span attribute है। क्या है हमारा HTML row span। अब इसको पढ़ो, समझो क्या कहना चाहता है ये, कि हम पढ़ते हैं इसको समझते हैं कि लिखा है क्या, row span attributes in HTML specifies that the number of rows should span a cell. मतलब एक शेल के अंदर कि ये प्रॉपर्टी क्या करती है कि अगर आपने किसी शेल के अंदर ये प्रॉपर्टी लगाई है और कुछ वैल्यू पास करी है, 1 2 3 4 5 कुछ भी वैल्यू पास करी है, उससे पता चलेगा कि कितनी नंबर ऑफ रोज मर्ज करने के बाद जो स्पेस है उस शेल के अंदर होगी, उस शेल के अंदर होगी। That is if a two rows span two और rows, it means it will take up the space of two rows in that table, in that table. मतलब कहने का है कि भाई कि आपने अगर लेट सपोज लिखा टीडी टैग के अंदर रो स्पैन 2, तो उसके अंदर क्या होगा, वो स्पेस आएंगी जो दो रो मर्ज करने के बाद, स्पैन करने के बाद जितनी स्पेस आएगी वो उस शेल के अंदर आएगी। इसका कहने का मतलब ये है <clears throat> row span two two rows, मतलब जितनी वैल्यू आप पास करोगे उतनी नंबर ऑफ रोज उसमें स्पैन होके आ जाएंगी। अब ये बात कैसे समझ सकते हैं, ये बात ऐसे समझ सकते हैं। देखिए मैंने यहां पे ये एक शेल था, अगर मैं, अगर मैं अभी रो स्पैन प्रॉपर्टी की बात ना करूं, अगर मैं सिंपल बात करूं तो अगर मैं ये लाइन खींचूं, तो यहाँ पे क्या हो गया, अगर मैं ये लाइन ड्रॉ कर दूं तो अभी क्या हो गया, अभी भाई ये दो शेल अलग अलग हो गए, ये दो शेल अलग अलग हो गए, ठीक है, हो गए, ठीक है, स्पैन नहीं हुए हैं। तो ये दोनों तो हमारी क्या है, रोज हैं, ये दोनों रोज मर्ज कर जाएंगी, ये रोज है हमारी, ये दोनों, ये भी रोज है, ये रोज है। तो यहां पे हुआ क्या है, यहां पे एक शेल था जिसका नाम टीडी, टीडी शेल के अंदर क्या लिख दिया गया, रो स्पैन, रो स्पैन 2 और 24, इस तरह से लिखा गया, ठीक है, इस तरह से लिखा गया। तो क्या हुआ, रो स्पैन की वजह से क्या हुआ कि भाई दो रोज का जो मर्ज करने पे जो स्पेस आया वो इस पर्टिकुलर शेल पे अप्लाई हो गया, इस पर्टिकुलर शेल पे अप्लाई हो गया। बात समझे? तो अगर मैं लाइन ड्रॉ कर रहा हूं, अगर मैं लाइन हटा दूं, अब तुम्हें समझ में आ जाएगा कि क्या हुआ है, क्या हुआ है कि भाई एक कॉलम बनाया तो उसके अंदर हमने लिख दिया रो स्पैन 2। यहाँ पे कॉलम जो है जितने भी है टीडी टैग कितने यूज हुए हैं, यहाँ पे 3 टीडी टैग यूज हुए हैं, यहाँ पे सिर्फ 3 टीडी टैग यूज हुए हैं, एक इसके लिए, एक इसके लिए, एक इसके लिए। बट इस वाले में हमने क्या यूज कर दिया, एक प्रॉपर्टी यूज कर दी रो स्पैन 2, जिससे क्या होने से कि इसके अंदर जो स्पेस हो गई वो बढ़ गई, कितनी हो गई, दो रो मर्ज करने के बाद जो स्पेस आ रही है वो उसके अंदर आ गई है, जो स्पेस आ रही है वो इसके अंदर आ गई है, ठीक है, क्लियर। अगर मैं इसका कोड लिख के तुम्हें बताऊं, अगर मैं इसका कोड लिख के तुम्हें बताऊं तो देखो मैं कोड लिखता हूं, छोटा सा सिंपल सी बात, मैं इस पूरी टेबल का कोड लिख दूंगा यहीं पे, इस पूरी टेबल का कोड मैं यहीं लिख दूंगा, तुम्हें फिर बात समझ में आ जाएगी, ठीक है। देखो कैसे लिखेंगे, हमने लिखा सबसे पहले html स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, बॉडी लगा देंगे, मैं हेड और टाइटल यूज नहीं कर रहा हूं, बॉडी लगा देंगे, उसके अंदर लिखेंगे टेबल, ठीक है। यहां पे क्या है, नेम और एज है, और पता ही आपको ये कॉलम्स की हेडिंग है, ये कॉलम्स की हेडिंग है, तो मैं क्या लिखूंगा, टी आर टी एच में नेम डाल दूंगा और टी एच को कर दूंगा क्लोज, फिर लिखूंगा टी एच एज और टी एच को कर दूंगा यहाँ पे क्लोज, और यहाँ पे कर दूंगा टी आर को क्लोज। लास्ट में, लास्ट में क्या कर दूंगा, टी आर को क्लोज कर दूंगा, ठीक है, क्लियर। ये तो हो जाएगी पहली रो के बन गए। अब दूसरी रो में मैं कैसे लिखूंगा, T R equal to T D Ajay, Ajay TD close, TD close. फिर मैं लिखूंगा TD row span, row span 2 और क्लोज कर दूंगा, और इसके अंदर लिख दूंगा 24, और इसके अंदर 24 लिख के टीडी यहाँ पे क्लोज कर दूंगा और टीडी टीआर यहाँ पे क्लोज कर दूंगा। ठीक है, टीआर यहाँ पे क्लोज कर दूंगा। फिर एक रो आ रही है प्रिया, नीचे नाम आ रहा है तो टीआर बनाऊंगा, उसके अंदर, उसके अंदर लिखूंगा टीडी टीडी प्रिया और टीडी को बंद कर दूंगा और टीआर को भी क्लोज कर दूंगा। ठीक है, और टेबल और बॉडी भी क्लोज हो जाएंगी, टेबल और बॉडी भी क्लोज हो जाएंगी। तो क्या हो रहा है कि भाई ये 24 वाले जो कॉलम, जो शेल डेटा शेल था उसके अंदर मैंने रो स्पैन प्रॉपर्टी यूज कर दी, रो स्पैन प्रॉपर्टी यूज कर दी, जिसकी वजह से उसके अंदर वैल्यू दे दी 2। तो भाई इसके अंदर जो स्पेस आ रहा है वो 2 कॉलम्स के मर्ज होने के बराबर का स्पेस आ रहा है, टू, टू रोज का मर्ज होने का, टू रोज का, टू रोज का मर्ज होने के बाद का जो स्पेस आ रहा है वो इस कॉलम के अंदर आ रहा है। तो यहाँ पे हमने 3 टीडी टैग यूज किए हुए हैं, दो ऊपर वाले के लिए, एक नीचे वाले के लिए। ठीक है, दो ऊपर वाले के लिए, और जो 24 जिसमें लिखा उस कॉलम के अंदर हमने रो स्पैन प्रॉपर्टी यूज कर दी है बच्चे। ठीक, चलिए क्लियर होगा ये I think आपको। अभी और एग्जांपल करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। अब देखो, अब यहां का ये एग्जाम्पल है हमारे पास, इसका कोड लिखेंगे हम। यहां पे मेरे पास एग्जाम्पल है, इसका कोड लिखूंगा। तो पहले मैं बता देता हूं कि आपके पास क्या-क्या हो रहा है। यहां पे देखिए, यहां पे बच्चे क्या हो रहा है कि ये जो कॉलम, ये रोज है, ये क्या है, ये हमारा एक कॉलम है, एज, एज इसके अंदर कॉलम है, बट वो मर्ज कितना हो रहा है, वो 3 रो के बराबर मर्ज हो रहा है। वो कितना मर्ज हो रहा है, वो 3 रो के बराबर मर्ज हो रहा है। एक अगर मैं ऐसे कर दूं तो इसका मतलब क्या है, 3 रो के मर्ज होने के बराबर स्पेस आ रहा है इसके अंदर कि नहीं आ रहा है? 3 रो के मर्ज होने के बराबर स्पेस इसके अंदर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये देखो, अगर मैं ऐसे लाइन खींच दूं तो, क्योंकि सिर्फ इस कॉलम के अंदर ही क्या हो रहा है, ये मर्ज हो रहा है, ये मर्ज होने के बाद जो स्पेस आ रहा है, 3 रो के मर्ज होने के बाद जो स्पेस आ रहा है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है इसके अंदर। ठीक है, अब मैं इसका कोड कैसे लिखूंगा, अब देखो मैं आपको बताता हूं कि इसमें कैसे क्या करना है। आप ढूंढो पहले कितने टीडी टैग लगेंगे, कितने टीडी टैग लगेंगे, एक टीडी टैग, दो टीडी टैग, 3, 4, और ये बाकी टीएच टैग में आएंगे, ये एज और सब टीएच टैग में आएंगे। तो आप रो स्पैन प्रॉपर्टी को टीएच टैग के अंदर भी यूज कर सकते हैं, आप रो स्पैन प्रॉपर्टी को टीएच टैग के अंदर भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए अगर मैं इसका कोड लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा, मैं स्टार्ट करता हूं, यहां से लिखता हूं html बॉडी टेबल, हेड और टाइटल नहीं लगा रहा हूं मैं, टेबल, ठीक है। अब मैं लिखता हूं टी आर के अंदर लिखता हूं T H, T H, T H के अंदर लिखता हूं नेम और इसको करता हूं क्लोज। फिर मैं लिखता हूं टी एच, इसके अंदर लगाता हूं रो स्पैन, रो स्पैन 3 और लिखता हूं एज, एज के बाद टी एच को क्लोज कर देता हूं, ठीक। फिर मैं लिखता हूं T H subject, T S close और टी आर भी क्लोज। तो ये पहली रो की बात खत्म हो गई, पहली रो की बात खत्म हो गई, ठीक है बच्चे, पहली रो की बात खत्म हो गई। इस वाले कोड से ये क्रिएट हो जाएगा और ये एज वाला क्रिएट हो जाएगा। और अब क्या लिखूंगा मैं, अब क्या लिखूंगा, अब मैं लिखूंगा T R T D. T H क्यों यूज किया, क्योंकि ये बोल्ड और सेंटर्ड आ रहे हैं, ये बोल्ड आ रहा है ना, बाकी बोल्ड नहीं है, बोल्ड आ रहा है। मैं लिखूंगा टी डी अमन और टी डी क्लोज। फिर ऐसे ही लिख दूंगा मैथ्स के लिए भी टी डी मैथ्स और टी डी यहां पे क्लोज और यहां पे टी आर क्लोज कर दूंगा, ठीक है। फिर, फिर लिख दूंगा टी आर, एक और रो बना लूंगा जिसमें लिख दूंगा टी डी कमल और टी डी क्लोज। फिर ऐसे टी डी केमिस्ट्री और टी डी क्लोज और यहाँ पे टी आर क्लोज, ठीक है। और यहाँ पे टेबल क्लोज और यहाँ पे बॉडी क्लोज और यहाँ पे html क्लोज, ये क्लोज कर दिया। अब आप यहाँ पे देखिए, इस वाले के अंदर देखिए, तो भाई जिस, जिस भी कॉलम के अंदर, जिस भी कॉलम के अंदर, जिस भी टेबल टीडी के अंदर आपको स्पेस रो स्पैन के फॉर्म में चाहिए, मतलब रो स्पैन के फॉर्म में मर्ज कराना, और कितनी नंबर ऑफ रोज, कितनी नंबर ऑफ रोज के हिसाब से मर्ज कराना है, आप उतना वैल्यू दे सकते हैं। मैंने 3 दे दी तो 3 के हिसाब से मतलब 3 रो के मर्ज होने की स्पेस, जो 3 रो के मर्ज होने की स्पेस इस पर्टिकुलर शेल के अंदर, जो टीएच वाला शेल है इसके अंदर आ जाएगी। तो इस तरह से आप इसका कोड लिख सकते हैं बेटा, ठीक है। ये हो गया कॉल्स स्पैन की बात, ये हो गई रो स्पैन की, कॉल्स स्पैन की नहीं रो स्पैन की बात हो गई, ठीक है, कि रो स्पैन ऐसे यूज करा जा सकता है।
आप जिस भी कॉलम के अंदर लगाएंगे, जिस भी टीडी मतलब जो भी शेल के अंदर आप यूज करोगे, उस शेल के अंदर का रो स्पैन यूज करोगे और जो भी वैल्यू दोगे उसके बराबर, उसके बराबर जितनी भी रोज की वैल्यू दोगे उस रोज जितनी भी रोज होंगे उसके बराबर मर्ज होके उसके अंदर स्पेस आ जाएगा। ठीक है बच्चे, ये बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट, इस तरह से एग्जाम्पल है, देखिए यहां पे ये कोड है आपका, तो देखिए ये क्या है, यहां पे देखिए नाइन, अगर मैं नाइन पे लाइन खींच दूं ऐसे ऐसे करके, टेन पे भी लाइन खींच दूं, तो इसमें क्या है भाई कि इसमें स्पेस जो है वो दो रो के मर्ज होने का, ये दोनों मर्ज हो गए आपस में, ये दोनों मर्ज हो गए आपस में, तो उतना स्पेस आ रहा है। तो यहां पे देखो कहां पे यूज किया गया है, यहां पे यूज कहां किया गया है रो स्पैन, ये देखो यहां पे यूज किया गया है टू, और यहां पे यूज किया गया है देखो, बाकी तो सिंपल टेबल है, बाकी तो सिंपल टेबल है, यहां पे यूज किया गया है। तो भाई जिस भी जिस भी शेल के अंदर आपको स्पेस अपने अकॉर्डिंग, जैसे यहां पे लिखा है भाई नाइन क्लास में दो सेक्शन है, ठीक है, उसके मॉनिटर हैं स्नेहा और तने, आसिफ, टेन टेंथ क्लास के अंदर दो सेक्शन है ए और बी, और जसप्रीत कौर और अजय वर्मा जी है। तो इस तरह की रो आपने क्रिएट कर दी है। तो ये इसका एग्जाम्पल है कि यहां पे अगर जी मैं लाइन ड्रॉ कर दी है, ये आपको समझाने के लिए कि ये दो मर्ज हो रही है, मर्ज होके स्पेस आ रहा है, मर्ज होके स्पेस आ रहा है, ठीक है, क्लियर <clears throat> क्लियर होगा। चलो यहां तक समझ आ गई बात। अगर मैं इस रो इसको हटा देता हूं तो तुम्हें जब सारी समझ में आ जाएगी, इस लाइन को हटा देता हूं तो अब समझ में आ जाएगा कि रो स्पैन प्रॉपर्टी कैसे यूज कर रही है। रो स्पैन का मतलब number of rows, number of rows should be span in a cell. एक शेल के अंदर कितनी नंबर ऑफ रोज स्पैन होके स्पेस आ रही है, उतनी स्पेस यहां पे आ रही है, ठीक है। तो जितने हाईलाइट कर दिया मैंने, तो इस वजह से ऐसा ये स्ट्रक्चर बन रहा है टेबल का, ऐसा स्ट्रक्चर टेबल का बन रहा है, ठीक है। तुम खुद ट्राई करोगे तो सब समझ में आ जाएगा, बट मैं बता रहा हूं तो मेरे इस चीज को ध्यान से देखना, इस चीज को ध्यान से देखना। टीडी टैग के एट्रीब्यूट है, टीडी टैग के अंदर ही यूज करेंगे। ये हो गया रो स्पैन, रोज मर्ज होने की बात हो गई। अब चलिए अब आगे बात करते हैं किसकी, कॉल्स स्पैन की। कॉल्स स्पैन का मतलब क्या है कि अभी तो रोज रोज मर्ज हो रही थी, अब क्या कॉलम्स मर्ज होके जितनी स्पेस आएगी, कॉलम्स मर्ज होने के बाद। जैसे अगर मैं बात करूं आपको कि भाई अगर मैं ये बोलूं कि मैंने ऐसे कॉलम बनाया और मैं चाहता हूं कि पहली वाली जो है वो उसमें तीन कॉलम, चार कॉलम मर्ज हो जाए, चारों कॉलम मर्ज होके कुछ ऐसा बन जाए, ठीक है, कुछ ऐसा बन जाए, चारों मर्ज हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा, चारों मर्ज होने के बाद तो ये आपस में मर्ज होके ऐसे स्पेस क्रिएट कर लेंगे, ये वाली हो जाएगी।
यही रहेगा कि नहीं रहेगा? मर्ज हो जाएगा ऊपर वाला, बाकी लाइन तो नीचे रहेगी ना। कि भाई यहाँ पे चार लाइन थी ऐसे, यहाँ चार कॉलम है, एक दो तीन चार। मैं कहता हूँ चारों को मर्ज करा के जो स्पेस आएगी वो कर देते हैं, चारों को मर्ज कराने के बाद जो स्पेस आती है वो करते हैं। तो आप क्या करोगे, सीधे मतलब यही होगा इसका कि भैया ये हटा दो, ये हटा दो, ये हटा दो, और मर्ज होने के बाद ये स्पेस आ गई है। तो इस तरह से टेबल बन जाएगी। तो आप करोगे क्या, आप सिर्फ क्या करोगे कि जो उसके अंदर टैग है जो कॉल स्पैन प्रॉपर्टी, उसको यूज कर लेंगे हम। कॉल स्पैन प्रॉपर्टी के अंदर मतलब हम लिख देंगे टीडी के अंदर, टीडी टैग के अंदर या टीएच के अंदर लिख देंगे कॉल स्पैन 4। तो वो क्या कर देगा, फोर कॉलम्स को मर्ज करके जो स्पेस आने वाली है वो उस पर्टिकुलर शेल के अंदर आ जाएगी, वो उस पर्टिकुलर शेल के अंदर आ जाएगी। ठीक है, <clears throat> चलिए देखते हैं यहाँ पे। देखो col span attribute HTML specifies the number of columns a cell should span. कितने नंबर ऑफ कॉलम्स स्पैन करने चाहिए एक शेल के अंदर, अ शेल शुड स्पैन, कि एक शेल के अंदर कितने नंबर ऑफ कॉलम्स स्पैन करने चाहिए, मतलब मर्ज करने चाहिए। It allows a single table cell to span the width of more than one cell और कॉलम। मतलब ये अलाउ करता है कि भाई एक, एक हो, विथ हो, एक हो या मोर देन उससे हो, मोर देन वन हो, मतलब आप दो से ज्यादा कर सकते हो, जितने भी कॉलम्स आप मर्ज कराना चाहते हो या जितने भी शेल मर्ज कराना चाहते हो। या आप इसको कॉलम बोल लो या आप इसको सेल बोल लो, बात अलग है, बात एक ही है कि शेल भी मर्ज हो रही है ये आपस में, और ये कॉलम भी मर्ज हो रहे हैं, ये कॉलम भी मर्ज हो रहे हैं, ठीक है, ये कॉलम भी तो हैं और ये शेल भी है, तो आपस में मर्ज हो रहे हैं। तो कितने नंबर ऑफ चाहते हो आप, तो उसके हिसाब से यहाँ पे कॉल्स स्पैन एट्रीब्यूट का आप यूज कर सकते हो, या प्रॉपर्टी बोले, बात एक ही है, प्रॉपर्टी और एट्रीब्यूट बात एक ही है बेटा, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। चलो कैसा दिखेगा तुम्हें मैं दिखाता हूं, यहाँ पे हटाता हूं इसको, देखिए यहां पे हो रहा है ना, ये देखिए, अगर मैं यहां पे ये लाइन खींच दूं, अगर मैं ऐसे लाइन खींच दूं यहां पे, तो आप समझ जाओगे कि क्या हो रहा है भैया, ये, ये दोनों आपस में मर्ज कर रहे हैं। पहले रोज मर्ज कर रही थी, अब यहां पे ये दोनों कॉलम मर्ज कर रहे हैं, ये दोनों शेल्स या कॉलम मर्ज कर रहे हैं। तो इसमें क्या किया गया होगा, यहां इसमें कुछ नहीं किया गया होगा, इसमें ऐसे लिख दिया गया होगा टीडी कॉल्स स्पैन 2, और जो डेटा है वो रहेगा, डेटा जो भी लिख दिया हो sum equal to dollar of 18 और टीडी को क्लोज कर दिया गया होगा। तो इस तरह से मतलब अब जो टीडी शेल है उसके अंदर जो कॉल्स स्पैन 2 प्रॉपर्टी वो क्या करेगी, दो शेल या कॉलम को मर्ज करने के बाद जो स्पेस आएगी वो इसके अंदर आएगी, वो इसके अंदर आएगी। ठीक है, ये बात क्लियर है। तो इस तरह से कॉल्स स्पैन एट्रीब्यूट वर्क करता है। यहां पे कॉलम्स मर्ज हो जाते हैं, रो स्पैन में रोज मर्ज हो जाती है, और एक पर्टिकुलर शेल के लिए ही काम कर रहा है। जिस शेल के अंदर आप यूज कर रहे हो उसी शेल के अंदर ये काम कर रहा है, उससे बाहर वाली शेल के अंदर काम नहीं कर रहा है। ठीक है बच्चे, ये बात समझ गए।
चलो समझ गए हो, बहुत बढ़िया बात है। अब देखो यहाँ पे इसी तरह से जैसे कि वहां कॉल स्पैन यूज करी थी, यहाँ row span plus col span सब है। देखो अब यहां वाले में देखो, ऊपर वाले में जो हेड ये यूज किया गया है ये पूरी रो है। इसके अंदर अगर मैं कॉलम की बात करूं तो एक, अगर मैं कॉलम की बात करूं तो देखो अगर मैं लाइन खींचूं ऐसे ऐसे तो यहां पे देखो कितने नंबर ऑफ कॉलम्स, कितने नंबर ऑफ, ये सब मर्ज हो रहे हैं, ये सब मर्ज होके आ रहे हैं ना, ये मर्ज होके आ रहे हैं। तो कहां पे यूज किया गया है देखो, यहां पे एक, एक सिर्फ only one T H tag use किया है, ओनली वन यहां पे यूज किया और कॉल स्पैन थ्री लिख दिया है। मतलब जो स्पेस मर्ज होके आ रही है वो तीन रो के बराबर आ रही है, इसमें तीन रो के बराबर आ रही है। तो एक टी, एक टी एच टैग यूज किया है सिर्फ, और उसके अंदर जो कॉल स्पैन यूज किया है उसकी वजह से ये ऐसा दिख रहा है, तीन कॉलम्स तीन सेल को मर्ज होके जो स्पेस आ रही है उसके अकॉर्डिंग आ रही है। बाकी तो आपने देख ही लिया था यहाँ पे रो स्पैन वाला यहाँ पे और कॉल रो स्पैन वाला, ठीक है। तो इस तरह से ये मर्ज हो रहा है। अगर मैं ये लाइन खींच के बता रहा हूं आपको, अगर मैंने ये लाइन ड्रॉ करी है तो आपको मैंने ये बात बताई, ठीक है। अगर मैं आप लाइन ड्रॉ कर दो और लाइन हटा दो तो आपको बात समझ में आ गई होगी। अब बात यहाँ पे आपको क्या आ गई होगी समझ में, क्लियर। सिंपल यही है कि रो स्पैन कॉल स्पैन क्या है कि एक शेल में आप जहां भी यूज कर रहे हो वो अपने अकॉर्डिंग जितनी भी वैल्यूज दोगे उसके अकॉर्डिंग आपने अगर कॉल स्पैन यूज करी है तो उतने कॉलम्स को मर्ज करके स्पेस उसके अंदर इंसर्ट कर देगी, हो जाएगी। और अगर आपने रो स्पैन यूज करी तो उतने नंबर ऑफ रोज मर्ज होके जितनी भी वैल्यूज दी है वो आपके एक शेल के अंदर आ जाएगा, ठीक है। ये इतना प्रॉपर्टी है और इस प्रॉपर्टी का यूज बहुत सारी जगह किया जाता है जब html की टेबल ड्रॉ की जाती है। बच्चों मैं आपको और भी दिखाता हूं प्रैक्टिकली, आप, आपको क्लियर हो जाएगा। चलिए तो देखिए प्रैक्टिकल देखिए आप, मुझे अगर ऐसा कुछ बनाना है, अगर मुझे कुछ ऐसा बनाना है कि डिटेल्स सेंटर में आ जाए, name age subject Aman maths ये आ जाए, तो मैं सिंपल कुछ नहीं करूंगा, मैं कोड लिखूंगा आपके लिए और आपको कोड समझना है। देखो मैंने लिखा, स्टार्ट किया यहां से html और बॉडी और टेबल, स्टार्ट करना चालू किया, टी आर रो बनाई, रो तो बनाओगे बिल्कुल, रो नहीं बनाओगे तो कैसे डिफाइन होगा, टी एच, उसके अंदर मैं यूज करूंगा यहां पे क्या, कॉल्स स्पैन थ्री, ठीक है चलो, और इसको कर दूंगा क्लोज और लिख दूंगा डिटेल्स। मैं टी एच इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि बोल्ड और सेंटर हो जाएगा इसके अंदर का जो डेटा आपने लिखा हुआ है, जो भी लिखा हुआ है, और यहां पे क्लोज कर दूंगा। अब आप बनाते रहो टी आर, लिखते रहो टी आर टी डी, उसके अंदर क्या है, अभी भी एक और भी टी एच है आपके पास, और भी टी एच यूज कर रहे हैं यहाँ पे, T H name, T H age, close कर दिया, फिर टी एच सब्जेक्ट, फिर टी एच क्लोज कर दिया, इधर लास्ट में टी आर क्लोज कर दिया, ठीक है जी। तो एक रो बन गई भाई। फिर कर देंगे ऐसे ही टी आर टी डी अमन, ठीक है, टी डी क्लोज, फिर हमने लिखा टी डी, एज कितनी है 19, फिर ऐसे टी डी, <clears throat> फिर आप ऐसे टी डी लिख लोगे, टी डी, क्योंकि भाई इसके अंदर तीन कॉलम बन रहे हैं रो के अंदर, सब मैंने लिख दिया मैथ्स और टी डी कर दिया यहाँ क्लोज और यहाँ कर दिया टी आर क्लोज, ठीक है। सेम ऐसे ही कमल वाली लाइन रो के लिए भी कर लोगे, उसके लिए भी यही कर लोगे कि मैं टी आर टी डी कमल, और तो मैं इसलिए आपको लिख के बता रहा हूं कि आपको आइडिया क्लियर हो जाए, आपको क्या हो जाए, एक आइडिया क्लियर हो जाए कि कैसे लिखना है, कैसे लिखना है, ठीक है। कोड आप ये सीख गए तो कुछ भी सीख जाओगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। केमिस्ट्री जो भी आपको लिखना है इसके बीच में लिख दो, टी डी क्लोज कर दो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे टी आर क्लोज कर दो, यहाँ करो और नीचे यहाँ टेबल बंद कर दो, टी आर से टेबल क्लोज कर दी हमने और यहाँ लिख दिया बॉडी क्लोज और html close. तो इस तरह की रो अगर इस तरह के टेबल क्रिएट करना है तो आप ये, ये लिख सकते हैं, इस तरह के अगर टेबल क्रिएट करना है तो आप ये लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो भाई ये मेन प्रॉपर्टी हमारी यही है ना, कॉल स्पैन, कि भैया कितने कॉलम्स का स्पेस मर्ज करके आपको उस पर्टिकुलर शेल के अंदर डालना है, आपको पर्टिकुलर शेल के अंदर चाहिए, तो आप ये यूज कर सकते हैं, ठीक है बच्चे, क्लियर है, सिंपल है ये। अब एक और एग्जांपल लेंगे हम जिसमें कि हम दोनों, दोनों को यूज करेंगे, कॉल्स स्पैन और रो स्पैन दोनों का यूज करेंगे। मैं आपके लिए इसलिए लिख के बता रहा हूं कि आपको दिक्कत ना हो पेपर के अंदर, इसीलिए सब्जेक्टिव टाइप का पेपर आ सकता है, इसीलिए मैं लिख के बता दे रहा हूं आपको, इसीलिए मैं क्या कर रहा हूं, लिख के बता रहा हूं कि भाई आपको अगर ऐसे पेपर के अंदर टेबल दे दी गई किस तरह से आप लिखोगे कोड, किस तरह से, तो आपको अगर स्पेस बचानी है तो आप इस तरह से एक लाइन के अंदर लिख दो, बस सब कुछ क्लोज जरूर करना, सारे टैग्स को क्लोज जरूर करना बेटा, ठीक है। अब चलिए एक और एग्जाम्पल है हमारे पास, अब ये एग्जाम्पल है हमारे पास। <clears throat> अब इसमें देखो क्या हो रहा है, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एक शेल हो, एक शेल है जिसके अंदर क्या है, मर्जिंग की गई है, मगर मर्ज कैसे कर दिया गया है, ऐसे मर्ज कर दिया गया है। तो दो कॉल, दो रोज, दो रोज आपस में यहाँ मर्ज कर रही हैं, यहाँ पे दो रोज आपस में क्या कर रही हैं, मर्ज कर रही हैं, ठीक है। इस शेल के अंदर, इस शेल के अंदर लिखा क्या है, मैथ। तो आप इस शेल के अंदर यूज क्या करोगे, आप इस शेल के अंदर लिखोगे रो स्पैन टू। जब ये शेल क्रिएट करोगे आप लिखोगे रो स्पैन टू। और इस वाले शेल के अंदर क्या हो रहा है, इस वाले शेल के अंदर के वही सेम जो अभी किया हमने कि यहाँ पे तीन रो के, तीन कॉलम का डेटा मर्ज हो रहा है। तीन कॉलम, तीन कॉलम का मर्ज होने के बाद जो स्पेस आ रही है वो यहाँ पे आ रही है, ठीक है। सिंपल है इसका कोड लिखना, मैं लिख के बताता हूं आपको कैसे लिखेंगे। चलिए देखते हैं। मैं स्टार्ट वहीं से करता हूं हमेशा, html body table, table में टीआर से स्टार्ट करते हैं। रो तो डिफाइन करनी पड़ेगी, बिना रो के तो कुछ भी नहीं होगा। टीआर से डिफाइन किया, लिखा टीएच कॉल्स स्पैन थ्री और बंद किया और डिटेल्स लिख दिया। टीएच इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि वहां पे देखो बोल्ड और सेंटर्ड दोनों आ रहा है, बोल्ड और सेंटर्ड दोनों आ रहा है, और टीआर क्लोज कर दिया, ठीक है। Again we will use that same TR TD TH use करेंगे, टीएच यूज करेंगे क्योंकि नेम आ रहा है, ठीक है, क्योंकि ये बोल्ड और सेंटर्ड दोनों हैं तो टीएच यूज करेंगे। लिखा नेम, फिर टीएच क्लोज, फिर टीएच एक नया स्टार्ट किया जिसके अंदर लिखा एज, फिर टीएच क्लोज किया, फिर टीएच स्टार्ट किया जिसके अंदर लिखा सब्जेक्ट, फिर टीएच क्लोज किया, फिर यहाँ पे टीआर क्लोज किया, ठीक है। फिर नीचे एक वाली रो बनाएंगे जिसमें लिखेंगे टीआर टीडी अमन और टीडी को क्लोज और टीडी टीडी 19 और टीडी क्लोज। अब देखो मैं क्या करूंगा, यहीं पे ये मैथ वाला कॉलम बना, यहीं पे डिफाइन कर लूंगा मैथ वाले को, बट इसके अंदर मैं यूज कर दूंगा क्या, यहां पे यूज कर दूंगा मैं रो स्पैन, यहां पे लिख दूंगा row span, row span equal to two और लिख दूंगा मैथ्स, और इसको टीडी को कर दूंगा क्लोज और टीआर को यहां पे कर दूंगा, ठीक है, यहां पे टीआर को क्लोज कर दूंगा, ठीक। <clears throat> फिर सेम वही बना लूंगा। अब हमें जरूरत नहीं है, अब टीआर टीडी अब क्योंकि जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये दोनों सेम को, ये दोनों के लिए काम कर रहा है, इस वाली रो के लिए, इस वाली रो के लिए भी, तो टीडी कमल और टीडी बंद, then TD 21 और TD क्लोज 1 और यहाँ पे टी आर क्लोज। फिर लिख दूंगा टेबल क्लोज, बॉडी क्लोज और html क्लोज। ठीक है, तो ये कर सकते हैं आप, आप ये कर सकते हैं। ठीक है बच्चे, तो इस तरह से आप कोड लिख सकते हैं। आप समझ गए होंगे क्या करना है। आप कैसे कि आपको पहले चेक करना है कि कहां पे रो स्पैन कॉल स्पैन हो रही है, कहां पे रो स्पैन कॉल स्पैन हो रही है, फिर उसके अकॉर्डिंग आपको पहले दिमाग लगा लेना है और कितने नंबर ऑफ शेल है, कितने नंबर ऑफ शेल है। देखिए अगर मैं शेल की बात करूं तो कितने नंबर ऑफ है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 शेल हैं। यहां पे कितने शेल हैं, 9 शेल हैं। एक शेल के अंदर कॉल स्पैन प्रॉपर्टी यूज हो रही है, एक शेल के अंदर रो स्पैन प्रॉपर्टी यूज हो रही है। ठीक है, और कितनी कितनी वैल्यूज ले रहे हैं वो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि अगर मान लीजिए यहाँ पे दो वैल्यूज है, यहाँ पे दो ले रहा है तो दो के बता पता चल जाएगा आपको कि भाई ये ऐसे कुछ वैल्यूज ले रहा है। ठीक है, अगर इसके अंदर एक रो और बनाते हैं आप, एक रो और बनाते हैं तो नीचे एक रो बन जाती है तीन कॉलम के साथ, तीन कॉलम के साथ। तो हमने सिर्फ जिस पर्टिकुलर शेल के अंदर मर्ज करा के स्पेस चाहिए वो आप यहां पे लिख सकते हैं बच्चे। ठीक है, क्लियर है? आप समझ गए होंगे किस तरह से पेपर के अंदर लिखना है। इसी तरह से पेपर के अंदर आपको टेबल दे दी जाएगी और कोडिंग आपसे पूछ ली जाएगी, या आपको कोडिंग दे दी जाएगी, टेबल पूछ लिया जाएगा, तो आपको पता होना चाहिए कि किस प्रॉपर्टी से क्या हो रहा है। ठीक है, तो ये थी आज के क्लास की भैया रो स्पैन कॉल स्पैन कैसे वर्क कर रही है। मैंने आपको प्रैक्टिकली लिख के भी दिखा दिया, सब्जेक्टिव भी लिख के दिखा दिया, तो I think clear होगा। नहीं क्लियर होगा आप इसको देखना बार बार तो आपको समझ में आ जाएगा। वैसे क्लियर होगा, मैं इतना सही पढ़ाऊंगा कि भाई आपको कोई भी डाउट छोड़ूंगा नहीं, Doubtnut पे तो बिल्कुल भी कोई डाउट नहीं होगा। तो चलो स्टूडेंट्स, अब बात करते हैं कि अगली क्लास में क्या पढ़ेंगे। तो आज का लेक्चर यहीं तक था। अब बात करते हैं अगली क्लास में। अगली क्लास में हम पढ़ेंगे हमारे टर्म 2 का जो html का टॉपिक है लिंक्स, मेन टॉपिक है भाई लिंक्स, तो उसके बारे में हम बात करेंगे अगली क्लास में। ठीक है, लिंक्स के बारे में हम क्या करेंगे, बात करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। और बच्चों लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करिए क्लास को। ठीक है, अगर आपको पसंद आता है कंप्यूटर एप्लीकेशन मेरे द्वारा मैं पढ़ा रहा हूं आपको, मेरा नाम आकर्ष गुप्ता है, आप सबको पता है। तो अगर आपको अच्छा लगता है मेरी क्लास तो आप लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए। आपको ऐसे आने वाले टर्म 2 की और भी क्लासेस मिलती रहेंगी जो भी हमारा टर्म 2 का सिलेबस है। तो बच्चों तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और क्लास को अच्छे से देखिए, अटेंड करते रहिए हमेशा क्लास। और आपको टाइम टेबल बता दूं तो मैं टाइम टेबल एक बार बता देता हूं आपको। 1 पी एम पे मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे, ये हमारे क्लास का टाइमिंग है कंप्यूटर एप्लीकेशंस का। तो आप इस टाइम टेबल को नोट कर सकते हैं और आप आ सकते हैं चैनल पे और क्लास को देख सकते हैं। तो बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।